नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ टाटा ग्रुप के एक दिग्गज आईटी सेक्टर के बारे में। तो आप सभी जानते हैं टाटा ग्रुप के बहुत सारे आईटी सेक्टर के साथ जुड़े हुए बहुत सारे कंपनीज है। तो उसी के एक कंपनी के बारे में बात करूंगा जो मिड कैप कंपनी था, अभी लार्ज कैप बन चुका है और कंपनी का जो परफॉर्मेंस है वो फ्यूचर के लिए ज़बरदस्त आपको परफॉर्मेंस देने वाला कैपेबिलिटी रखते हैं। तो उसी के बारे में बात करूंगा। मैं आज कोई टीसीएस के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ, मैं और अलग एक आईटी सेक्टर के स्टॉक के बारे में बात करूंगा। तो आप पहले ही थंबनेल में देख चुके हैं, कंपनी का नाम है tata elxsi. Tata Elxsi Tata group के एक दिग्गज आईटी सेक्टर्स का स्टॉक है। तो उसी के बारे में आज बात करने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा देखना और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो चलो देखते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो सबसे पहले मैं एनएसई के वेबसाइट के ऊपर आ चुका हूँ। यहाँ पे आपको मैं दिखाऊंगा कंपनी एक्चुअली जिस सेक्टर से बिलोंग करते हैं, Nifty मिड कैप 150, मतलब Nifty के बहुत सारे कैटेगरीज होते हैं, तो उसमें से Nifty मिड कैप क्यों मिड कैप क्यों अ, बता रहा हूँ, पहले बता दूँ आपको। कंपनी मिड कैप था, अभी भी मिड कैप रेंज में ही है, अभी भी लार्ज कैप कंपनी बन चुके हैं, फिर भी अभी तक Nifty मिड कैप 150 से अभी भी अ, निकल नहीं गया, मतलब आगे ये प्रमोशन नहीं मिला, तो इसलिए अभी तक Nifty मिड कैप 150 के अंदर ही है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, आज जो जिस स्टॉक के ऊपर बात कर रहा हूँ वो है tata elxsi. यहाँ पे आप देख सकते हैं tata elxsi के ऊपर बात कर रहा हूँ, tata elxsi ज़बरदस्त परफॉर्मेंस कर रहा है। तो इसका जो परफॉर्मेंस है आज के दिन करीबन करीबन यहाँ पे देख सकते हैं 2.69, मतलब मान के चलिए ढाई परसेंट का यहाँ पे तेजी देखने को मिला। तो सोमवार के दिन को और भी तेजी देखने को मिल सकता है, क्योंकि कंपनी जिस तरीके से क्वार्टर टू का रिजल्ट पब्लिश किया है तो उसके हिसाब से यहाँ पे ज़बरदस्त कंपनी परफॉर्मेंस किया है। तो इस परफॉर्मेंस का सारी जानकारी यहाँ पे देने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा देखना, इसका मत करना। आप इस टाइप स्टॉक से आपको फ़ायदा मिले ना मिले, फिर भी आपको कुछ पैरामीटर दिखाऊंगा, उसमें आपको दूसरा स्टॉक में आप जिसमें निवेश करना चाहते हैं उस पैरामीटर को आपको मैच करना चाहिए और देखना चाहिए। तो इसीलिए मेरे वीडियो आप लास्ट तक जरूर देखना। तो चलो देखते हैं इसका हर कोई पैरामीटर। तो सबसे पहले मैं फाइनेंशियल रिजल्ट के ऊपर आ चुका हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी का क्वार्टर एंडेड का रिजल्ट है, हर कोई क्वार्टर एंडेड का रिजल्ट होता है। और एक बात मैं यहाँ पे कहना चाहता हूँ, जितने सारे रिजल्ट आपके सामने पब्लिश होते हैं वो विदाउट ऑडिट होने के होने से पहले ही ये रिजल्ट पब्लिश होते हैं। क्योंकि मैं एक बात थोड़ा सा आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे देखिए statement of audited financial result for the quarter. देखिए ऑडिटेड होने के बाद ही कुछ रिजल्ट आ जाता है, कुछ ऑडिटेड ऑडिटेड फाइनल नहीं होकर भी रिजल्ट आ जाता है। तो आपको सिर्फ उसका एक अंदाजा लगाना है, तो उसके बाद आपको सारे पैरामीटर आपको दिख जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी जिस तरीके से परफॉर्मेंस किया है उसके हिसाब से कंपनी यहाँ पे मुझे ज़बरदस्त परफॉर्मेंस लगा, क्योंकि टोटल जो कंपनी ने नेट इनकम किया है, मतलब कंपनी जितने जिस तरीके से रेवेन्यू जनरेट किया है, करीबन करीबन 59,776। देखिए यहाँ पे मिलियन भी हो सकते हैं, लक्स में, लाख में भी हो सकते हैं और करोड़ों में हो सकते हैं। कोई भी फिगर हो, आप फिगर को छोड़ दीजिए, आप सिर्फ, अ, अमाउंट को देखिए। अमाउंट को देख के आपको पता चल जाएगा कि कंपनी किस तरीके से परफॉर्मेंस कर रहा है। देखिए आप, आपके एग्जाम, अ, 100 मार्क्स के हुए कि आपका 10 मार्क्स के हुए, उसके ऊपर आपको परसेंटेज किया जाएगा, ठीक है। तो आपका परसेंटेज आपको देखना चाहिए, आपका नंबर्स नहीं। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे रिजल्ट देखना चाहिए, आपका कौन सा फिगर में है वो छोड़ दीजिए। फिगर आप देख सकते हैं यहाँ पे, मैं आपको फिगर नहीं बताऊंगा, आपको सिर्फ पैरामीटर दिखाऊंगा। यहाँ पे देखिए 59,776 इस क्वार्टर में, पिछले क्वार्टर में था 57,500, मतलब यहाँ पे कम था, पिछले सालों में और भी कम था 43,400। तो इस तीनों पैरामीटर के कंपैरिजन करूँ तो इस यहाँ पे मुझे पॉजिटिव देखने को मिला तो इस क्वार्टर में। तो साथ ही साथ एक्सपेंस के बारे में बात करूँ, टोटल जो कंपनी ने एक्सपेंस किया उसके बारे में बात करूँ तो करीबन करीबन 42,600 इस क्वार्टर में एक्सपेंस हुआ। पिछले क्वार्टर में forty six two thousand one hundred eighty eight, पिछले साल में 32,400। तो ओवरऑल बात करूँ कंपनी का एक्सपेंस भी यहाँ पे ज़्यादा देखने को मिला, यहाँ पे भी पॉजिटिव है, पॉजिटिव नहीं कहूँगा, यहाँ पे नेगेटिव है, क्योंकि एक्सपेंस ज़्यादा होंगे तो प्रॉफिट तो कम हो जाएगा ना। तो फिर भी देखिए प्रॉफिट कितना हुआ वो भी आपको दिखाऊंगा। तो उसके बाद आ जाता है जितने सारे टैक्सेस, यहाँ पे आप देख सकते हैं टैक्सेस टू, टू टाइप्स होते हैं, करंट टैक्सेस होते हैं और डिफरेंट टाइप्स टैक्सेस होते हैं। जो जितने सारे टैक्सेस है ए और बी दोनों को जोड़ के टोटल टैक्सेस जो होते हैं, टैक्सेस कंपनी को पे करना पड़ता है और टैक्सेस पे करने के बाद कंपनी के हाथ में आते हैं नेट प्रॉफिट। तो नेट प्रॉफिट के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल, अ, मैं आपको कॉम्प्रिहेंसिव, अ, इनकम के बारे में बात करूंगा, क्योंकि जितने सारे पैरामीटर हैं सबको माइनस प्लस करके जो फिगर आता है उस फिगर को आपको देखना चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया है, करीबन करीबन twelve thousand three hundred ninety six यहाँ पे, अ, लक्स में यहाँ पे टोटल कंपनी प्रॉफिट किया है। साथ ही साथ पिछले क्वार्टर में जो था वो 11,338, मतलब ओवरऑल बात करूँ यहाँ से कंपनी ने जंप किया है और पिछले सालों में तो बहुत कम था 7,926, तो यहाँ पे भी आपको जंप देखने को मिला। तो ये दोनों चीज़ मुझे पॉजिटिव लगा और यहाँ पे आपको एक पॉजिटिव रिजल्ट आया। तो इसी का नज़रिया आज थोड़ा सा देखने को मिला और सोमवार के दिन मतलब मंडे का दिन आपको इस कंपनी में और भी तेज़ी देखने को, अ, मिल सकता है। फिर भी देखिए मार्केट के सिचुएशन वाइज कंपनी भागते हैं, क्योंकि मार्केट, अ, नेगेटिव में ओपन हो जाएगा, नेगेटिव टेन में रहेगा तो कुछ तो दिक्कत होगा, तो मार्केट का हर कोई सेक्टर में प्रॉफिट बुकिंग चलेगा, तो इस सेक्टर भी प्रॉफिट बुकिंग हो सकते हैं। फिर भी मैं आपको कहूँगा इसका जो आज का जो हाई है उस हाई को ब्रेक करते हैं तो आपको अच्छा खासा एक रैली देखने को मिलेगा। देखिए मैं कोई इंटरडे टिप्स नहीं दे रहा हूँ, आप ए-, एक बार उसको फॉलो करिए, ट्रेड मत करिए, फॉलो करिए, उसके बाद दूसरा स्टॉक में आप ट्रेड ले सकते हैं। देखिए रिस्की गेम होता है तो आपको मैं, आ, बाद में चार्ट पैटर्न और इसका पैरामीटर आपको सिखाऊंगा, तो मेरे चैनल में जरूर जुड़े रहना। तो यहाँ पे सारे जानकारी आपको दे चुका हूँ। कंपनी का, अ, अर्निंग पर शेयर भी देख लीजिए, अर्निंग पर शेयर भी बढ़ चुके हैं।
अभी ट्वेंटी रुपीज़ है, पिछले क्वार्टर में एटीन रुपीज़ था, पिछले सालों में ट्वेल्व रुपीज़ था। तो यहाँ पे भी आपको जाम देखने को मिला दोनों सेक्टर, दोनों क्वार्टर से। तो ओवरऑल बात करूँ कंपनी सेगमेंट वाइज कितना परफॉर्मेंस का वो भी देख लीजिए। कंपनी का जो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट है, सॉफ्टवेयर जो मतलब जितने सारे सॉफ्टवेयर सपोर्ट के लिए काम करते हैं उससे देखा जाता है कंपनी ज़बरदस्त यहाँ पे काम भी किया। 59,500 इस क्वार्टर में, पिछले क्वार्टर में 55,800, पिछले सालों के क्वार्टर में 43,000। तो ओवरऑल बात करूँ यहाँ पे भी आपको पॉजिटिव देखने को मिला। तो हर कोई डिपार्टमेंट में, हर कोई सेक्टर में, हर पैरामीटर में आपको पॉजिटिव देखने को मिला। कंपनी ने ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया तो कल के दिन और फ्यूचर के लिए आपको इस स्टॉक में जरूर बने रहना चाहिए, क्योंकि कंपनी जिस तरीके से परफॉर्मेंस करते हैं उसके हिसाब से मुझे तो ये कंपनी फाइव स्टार रेटिंग देने वाला कंपनी लगता है। क्योंकि कंपनी का परफॉर्मेंस एक बार देख लीजिए आप, आप सिर्फ एक पैरामीटर आपको दिखाऊंगा, ठीक है, तब आपको पता चलेगा कंपनी किस तरीके से परफॉर्मेंस किया। सिर्फ आप इस डेटा को देख लीजिए, यहाँ पे देखिए 52 वीक का लो, मतलब एक साल के अंदर जो लो था कब था, टेन नवंबर 2020 में कितना था, 1400, और अभी 52 वीक का हाई देख लीजिए 19 अक्टूबर में किया, मतलब पिछले दिनों में ही किया था। तो यहाँ पे देख सकते हैं 6600। एक बार आप हिसाब कर लीजिए, हिसाब निकास कर लीजिए, करीबन करीबन आपका फंड दो गुन से भी ज़्यादा हो चुके हैं। तो मैं इसीलिए कह रहा हूँ कंपनी आईटी सेक्टर तो बहुत ज़बरदस्त तेज़ी दिखा रहा है। तो साथ ही साथ tata elxsi के बारे में बात करूँ तो इस कंपनी में ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दिखाने वाला है। यहाँ पे देखिए करीबन 42% का यहाँ पे आज का दिन होल्डिंग उठ चुके हैं, मतलब आज का दिन का मतलब 22 अक्टूबर का होल्डिंग उठ चुका है। तो सारे पैरामीटर आप चेक कर सकते हैं, कंपनी का इन्फॉर्मेशन भी देख सकते हैं, कंपनी जिस तरीके से यहाँ पे क्वार्टर बेसिस आपको परफॉर्मेंस के हिसाब से, ईयर बेसिस हिसाब से आपको डिविडेंड देते हैं। यहाँ पे देखिए कंपनी दो बार 2011 में दो बार डिविडेंड दिया, twenty four rupees, twenty four rupees दो बार, मतलब करीबन करीबन आपको 48 रुपीज़ डिविडेंड मिला। 2020 में आपको 16.50% का डिविडेंड मिला, रुपीज़ का डिविडेंड मिला, और 2019 में 13 रुपीज़ 50 पैसे का डिविडेंड मिला, और 2018 में आपको 11 रुपीज़ का डिविडेंड मिला। और कंपनी बोनस भी बहुत बार दे चुके हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी 2017 में वन इज टू वन का बोनस दिया, मतलब आपके पास एक share है तो आपको और एक share मिलेगा, मतलब आपका दो share हो जाएगा। तो आपको ज़बरदस्त बोनस भी मिला, डिविडेंड भी मिल रहा है, तो कंपनी में ज़बरदस्त पोटेंशियल आपको मान के चलना चाहिए। देखिए वो वही कंपनी आपको डिविडेंड देंगे जिस कंपनी का प्रॉफिट होता है, जिस कंपनी लॉस में चल रहा है वो कैसे आपको डिविडेंड देंगे। देखिए आज मैं येस बैंक के ऊपर वीडियो बनाया आ, और भी फेडरल बैंक के ऊपर वीडियो बनाया, तो वो भी डिविडेंड नहीं दिया क्योंकि उस कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा हुआ। फिर भी देखिए कंपनी लॉस मेकिंग कंपनी था और येस बैंक तो टोटल लॉस मेकिंग था, उससे प्रॉफिट हो रहा है, तो इसलिए कंपनी दिक्कत में, खुद दिक्कत में है, तो कैसे आपको डिविडेंड देंगे। तो जिस कंपनी का performance year of year basis, quarter of quarter basis अच्छा खासा हो रहा है, तो उस कंपनी में आपको डिविडेंड जरूर मिलेगा। तो मेरे कहने का मतलब आप समझ चुके हैं।
तो कंपनी का पैरामीटर के बारे में बात करूँ, कंपनी मुझे ज़बरदस्त कंपनी लगते हैं, तो माफ़ी चाहता हूँ, कुछ अलग स्टॉक आ गया था। तो यहाँ पे देख सकते हैं TATA ELXSI के बात कर रहा हूँ। तो TATA ELXSI एक आईटी सेक्टर से बिलोंग करते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं थर्टी सेवन थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन हो चुके हैं। कंपनी मिड कैप था, अभी लार्ज कैप कंपनी बन चुके हैं। कंपनी का प्राइस रेंज तो आप पहले ही देख चुके हैं कितना लो लेवल से हाई लेवल आ चुका है। कंपनी का पी रेशियो थोड़ा सा मुझे हाई लग रहा है। कंपनी का सबसे जो पॉजिटिव थिंकिंग मुझे लगा वो है return of capital employed. Forty percent आपको रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड देखने को मिला। रिटर्न ऑफ इक्विटी जो है वो 29.9, मतलब आपको 30 एवरेज मान के चलिए दोनों में आपको देखने को मिला है। तो यह ये ज़बरदस्त माना जाता है। और कंपनी अभी भी स्प्लिट नहीं किया, बोनस दिया मगर स्प्लिट नहीं किया, अभी भी दस रुपया फेस वैल्यू है, तो कभी भी स्प्लिट कर सकते हैं। तो जब स्प्लिट करेंगे तो इसका प्राइस रेंज और भी आपको आ, कम प्राइस में देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे कंपनी का जो पोर्स है जो और, और जो कॉन्स है, मतलब पोर्स का मतलब है पॉजिटिव और कॉन्स का मतलब है नेगेटिव। तो यहाँ पे नेगेटिव और पॉजिटिव जो दो थिंकिंग है, यहाँ पे कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है। कंपनी का थ्री इयर्स में अच्छा खासा कंपनी रिटर्न ग्रोथ कर रहा है, साथ ही साथ कंपनी अच्छा खासा डिविडेंड भी देते हैं। और कंपनी के जो नेगेटिव वीक है बहुत बुक वैल्यू के बहुत ऊपर हाई ट्रेड कर रहा है और साथ ही साथ कंपनी का सेल्स ग्रोथ थोड़ा सा कम है पाँच सालों में। तो ओवरऑल बात करूँ कंपनी का परफॉर्मेंस के हिसाब से, company almost IT software company से बिलोंग करते हैं और ऑब्वियसली सॉफ्टवेयर जितने सारे दिग्गज कंपनी है उससे कंपैरिजन यहाँ पे नहीं होगा। यहाँ पे मीडी मीडियम और स्मॉल कंप्यूटर सॉफ्टवेयर के बारे में बात कर रहे हैं, तो मीडियम और स्मॉल जितने सारे आईटी सेक्टर है उससे कंपैरिजन करूँ तो यहाँ पे TATA ELXSI नंबर फोर पोजीशन में आते हैं इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन वाइज। तो कंपनी का आप क्वार्टर बेसिस यहाँ पे देख सकते हैं, आप सिर्फ आपको पैरामीटर दिखा रहा हूँ, आप पॉज करके इस वीडियो को देख सकते हैं। यहाँ पे ज़बरदस्त परफॉर्मेंस क्वार्टर बेसिस और साथ ही साथ यहाँ पे ईयर ऑफ ईयर बेसिस भी परफॉर्मेंस देख लीजिए। कंपनी ज़बरदस्त यहाँ पे ईयर ऑफ ईयर बेसिस भी आपको रिजल्ट यहाँ पे दिखा रहा है। तो एक बात मैं इस कंपनी के बारे में कहना चाहता हूँ, कंपनी जिस तरीके से यहाँ पे सेल्स ग्रोथ, जिस तरीके से प्रॉफिट ग्रोथ, जिस तरीके से रिटर्न ऑफ इक्विटी यहाँ पे दे रहे हैं और साथ ही साथ जो पॉजिटिव थिंकिंग है वो है सी ए जी आर परसेंटेज। आपको 10 साल में 51% रिटर्न दिया, पाँच पाँच साल में 55% का रिटर्न, तीन साल में 48% का रिटर्न, एक साल में तो गजब हो गया two hundred seventy six seventy six percent का रिटर्न। इतना रिटर्न कौन सा कंपनी में मिलता है आप एक बार सोच लीजिए, तो आईटी सेक्टर में ही मिलता है। तो इस कंपनी में बहुत पोटेंशियल है और टाटा ग्रुप के दिग्गज कंपनी है, तो इस कंपनी के ऊपर आप जरूर स्टडी करिए और निवेश करने के लिए सोचिए, क्योंकि कंपनी ज़बरदस्त है। देखिए फिर भी मैं कह रहा हूँ कि कोई मैं मेरा कोई रिकमेंडेशन नहीं है, मैं बार बार आपको यही कहूँगा मेरा कोई रिकमेंडेशन नहीं है, मैं आपको सारे पैरामीटर दिखाऊंगा और कुछ इंगित दूंगा, उससे आपको पता चल जाएगा कि कंपनी में कितना पोटेंशियल है, उस कंपनी आप स्टडी करके निवेश कर सकते हैं। मैं हमेशा आपको स्टडी करने के लिए बोलूँगा, उसके बाद निवेश करिए। ब्लाइंडली किसी के बातों में मत आना, मैं कह रहा हूँ इसका मतलब ये नहीं कल जाके हम निवेश कर देंगे। तो प्लीज़ मैं रिक्वेस्ट करूँगा आप सारे पैरामीटर एक बार वीडियो को पॉज करके बार बार रिपीट करके देख लेना, उसके बाद आपको लगे कि इस कंपनी में पोटेंशियल है तो आप जरूर खरीदारी कर सकते हैं।
तो यहाँ पे जितने जो नेगेटिव वीक मुझे जो लगा वो है कंपनी का प्रमोटर। प्रमोटर यहाँ पे 44% है, जो 50% के ऊपर होना चाहिए। देखिए 50% के ऊपर हो तो कंपनी का स्टेबिलिटी ज़्यादातर प्रमोटर के हाथ में रहता है। यहाँ पे देखिए एफ I S भी 12%, डी आई से यहाँ पे देखिए 4%। जो सबसे नेगेटिव पॉइंट है वो है इस पब्लिक 37% यहाँ पे होल्ड करके रखा। ये बहुत घबराने वाला बात है क्योंकि पब्लिक के पास ज़्यादातर शेयर रहेंगे, पब्लिक पैनिक में आकर ज़्यादातर शेयर बेच के भाग जाएंगे। तो उसमें क्या होगा, ज़्यादातर मार्केट में खतरा आएगा, मतलब स्टॉक में के ऊपर खतरा आएगा, तब स्टॉक ज़बरदस्त गिर सकता है। जिस तरीके से भागा है उस तरीके से भी गिर भी सकता है। तो कंपनी के चार्ट पैटर्न ओपन कर दूं तो आज के दिन तो मैं पहले ही बता चुका हूँ ढाई परसेंट का तेजी। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न दिखा दूँ तो ये रॉकेट की तरह भाग रहा है। देखिए जब से कंपनी स्टार्ट हुआ तो इस साइड बेसिस चल रहा था बहुत दिनों तक, बहुत सालों तक, करीबन करीबन 8 साल या साइड बेसिस चला। उसके बाद थोड़ा सा तेजी दिखाया, फिर भी एक साइड बेसिस। उसके बाद कोरोना के सिचुएशन के बाद आईटी सेक्टर में तो रॉकेट के जैसा आग लग गया, उसके बाद तेजी दिखाया। तो इस तेजी को देख के मत निवेश करना, आप एक बार इसके ऊपर स्टडी करना, उसके बाद निवेश करना, क्योंकि कंपनी 17,000% का रिटर्न दे चुके हैं जब से लिस्टिंग हुआ है। तो मोटा मोटी बात करता हूँ इस कंपनी के बारे में, तो कंपनी खराब नहीं है, कंपनी ज़बरदस्त है, इसके ऊपर स्टडी करिए, उसके बाद निवेश करने के लिए सोचिए। तो आशा करता हूँ पूरा डिटेल्स आपको जानकारी मिल चुका है। तो मेरे वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर भी करना। मिलते हैं अगले स्टॉक लेकर, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।